नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फार्मारोक्स के यूटूब एज्यूकिस्टन चनल में तो आज कोड़ी लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्फ प्रॉब्लम और उसके सॉलिशन के बारे में बात करेंगे जैसे कि ये वाले वीडियो में हम देख रहे हैं उस तरह से जो पर दर्द मैसस होता है फिर ये दूसरे वीडियो में हम देखे तो परसन है उसको चलने में काफी दिक्कत आ रही है क्योंकि यह जो रहे आत जो प्यारों का जो भाग है वहां पे सुन्यपन मैसूस होता है मदलब की नमनेस जैसा उन्हें फिल होता है फिर यहाँ पे जो हम देखे तो कमजोरी जैसा फिल करते बैक्ट में तो पेंट हो रहा है पर उसे पेंट लंबे समय तक रहने के करन जो परसन है वह रूटीन में अपन काम सभी से नहीं कर पाता मालों कि आपको बैटे-बैटे कुछ काम करना है तो वह काम को करने में काफी जदा दिक्कत दियाती है फिर क्या होता है कि अगर आपको जुकना पड़ता है कोई काम करने के लिए कि कोई चीज को आपको उठानी है या फिर कोई रूटीन एसी दर्द होने लगता है और यह जो दर्द है वो नसों का दर्द भी कहलाता है कि हमाघ्व की आपको शुबने जैसा होता है कि कोई हाथ में भी कई बार ऐसा होता है या फिर प्यारों में भी ऐसा होता है कि कोई चीटी काड रही है नमनेस जैसा फिल होता है फिर बैठने पर प्यार के दर्द का जो है वो काफी जदा बढ़ना होता है जब आप खडए होते है रूटीन एक्टिविटी कर रहे हैं तब यह दर्ध मान लो कि वह कम हो जता है फिर वापस आप बैठने लगते हैं या फिर बैठने के बाद आप जब आप सबब्चार कैसे कर सकते हैं कैसे हमचों에서 אנחנו कर सकते हैं तो स्बधी का अंदर यह सब अलगलक जो चैप्टर से उसको है फिर क्या होता है कि जो नस होती है वह डबने लगती है उसका compression होता है साइटिक नर्व का उसके करण यह problem जो होता है और यह जो नर्व बैक साइड से लेकर हमारे कमर से लेकर पैरों तक पौशती है लेक्स तो पूरे हिस्से वे परसन को जो काफी ज़्यादा दर्द महसूस होता है तो यहाँ पर देख रहे हैं डायग्राम के अंदर इस तरह से होता है कि यह आप देखो कि कॉम्प्रेस हो जाता है नर्व रूट कि जहां से यह जो नियूरोन यहाँ पर डेवलप है तो वह एरिया जो है वो क्या हो जाता है कि वहाँ पर नस्च वह दब जाती है तो दबने के करण क्या होता है कि यह जो प्रॉब्लेम जो हो क्रेट होता है कि जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर साइटिका का प्रॉब्लेम कहते हैं तो कुछ हम रीजन्स देखें तो किसी को पैल्विक रीजियन के अंदर किसी तरह से कुछ इंजियरी हुई थी तो एक symptom डिवलफ हो सकता है फिर कई बार फ्रैक्चर सोता है और उस्पेशली स्पाइनल इंजियरी होती है पेचे की साइड तो एक symptom diplom हो सकता है उसमें फिर टूमर्स के कारण हो सकता है स्पॉंडलो लाइस्टेसिस के अंदर यह हो सकता है फ्राग्रंसी के दौरान सीस्ट है या फिर और ऐसे प्रॉब्लम कि जिसी कारण आपकी जो नर्स जो हो दब गई थी या कि कोई अक्सिदेंटल इंजरी होई थी वहाँ पर तो भी यह प् कि सुई चूपने जैसा कई बार होता है पेइन होता है नमने सो जाता है टिंगलिंग जैसा फिल होता है चलने फिरने में मुस्किल आती है और जब कोई परसन बैठता हो तो खड़े होने में दिक्कत आती है खड़े-खड़े कोई काम करने में या फिर जुक कर काम करने में काफी ज़दा दर्द होने लगता है और स्पेसली यह दर्द जो यह वह लंबे समय तक भी चल सकता है तो यहाँ पर मैं वीडियो के बीच में आपको बताना चाहूंगा कि जो हमारी जो बूख है जो न्यू लांच बूख है डिसीजन ट्रिटमेंट वह बूख आप जरूर से पर्चेस कर सकते हैं कि यहाँ पे जो आप वीडियो में भी देख रहे हैं और मैं यहाँ पे यह बूख को भी आपको दिखा देता हूं कि यहाँ पे जो हमारी जो बूख है डिसीजन ट्रिटमेंट तो मल्टी कलर्ड बूख है यह बीमारिया और उनका उपचार सिखने के लिए यह बूख आपको काफी ज्यादा यूसपूल सा भीत होने वाली है कि जैसे आज यहाँ पे हम यह साइटिका का सीख रहे हैं ऐसे बहुत सारी विमारियों के बारे में डिटेल में यह वाली बूख के अंदर दिया हुआ है तो यह बूख को आपको लेना है पर्चेस क इस बता है तो सबसे फिजिकल एगजामिशन रहे चलिगा कि पेसें खीया की जाता है सः फिर उसकी मेडिकल हेस्टिए च्यांधी की जाती है और क्योंकि काई बार क्या होता है कि किसी को करने निऊरौन स्वीक होने लगती है तो यह को भी कई बार साइटिका का pain जो होने लगता है तो blood test किया जाता है कि जिससे पता चले कि blood में sugar वगेरा क्या है कितनी sugar की मातरा है और और भी कोई infections वगेरा हो तो उसके बारे में भी पता लगा जा सकता है अब समझते हैं treatment के बारे में तो treatment में yoga कर सकता है patient meditation, physiotherapy, healthy diet लेना चाहिए health supplements और medicines के option रहेंगे तो सबसे पहले तो क्या होता है कि आप directly medicine लेने से पहले आपके physiotherapist को भी consult कर सकते कि जो आपको कुछ अच्छे exercise बताते हैं कि especially yoga की अलग-अलग pose होते हैं उससे भी साइटिका के pain में जो आपको रहत मिलती है तो आप अच्छे से trainer को भी visit कर सकते हैं कि जो आपको yoga, meditation के लिए अच्छे से train करें और सादो साथ physiotherapist को भी person जो हो visit कर सकता है अब समझते हैं medicines के option के बारे में तो कौन सी दवाईयों के options यहाँ पे रहते तो हमने आगे एक reason देखा था कि neurons का weak होना और सादो साथ हमने देखा था nutritional deficiency तो कुछ ऐसे nutrition होते हैं कि जो हमारी neurons की healthiness के लिए जरूरी होता है जैसे कि यहाँ पे Maconurve Plus करके जो capsule है उसका आप content अच्छे से देखो तो उसमें मिल जाएगा आपको Macabolamine यानि कि vitamin B12 उसके इंदर present है alpha lipoic acid है और दूसरी अलग vitamins है तो यह जो vitamins क्या करते हैं कि जो neurons की healthiness के लिए जरूरी होते हैं और वो nutritional deficient से दिरी-दिरी आपकी जैसे क्योर है नहीं लगती है तो साइटिका का दर्थ भी कम हो जाता है फिर दूसरा option बनता है कि मानलों कि macon और fort आपने लिए उससे भी ठीक नहीं हो रा तो दूसरा medicine का option बनता है यह है vitamin B complex की tablet with B12 उसका एक brand है optineuron fort करके कि जो lupine pharmaceuticals बनाते हैं तो उसका भी dose खास कर रहता है one tablet per day फिर तीसरा option यहाँ पर बनता है neurobian fort के tablet का तो यह भी person ले सकता है फिर चौधा option है neurobian plus के tablets का तो यह भी लिए जा सकती है फिर पांचों आप्सन हम देखे तो मेक्जी यह लेके जो capsule साते है कि जिसका dose रहता है one capsule per day और लंबे समय तक यह treatment therapy चलती है कि जिसका content हम देखे तो gamma-linolic acid है, macobalamin है और vitamin C जो है उसके अंदर present है फिर neurokind gold का भी यहाँ पर option बनता है कि जिसके अंदर multi vitamins है multi minerals है कि जो mankind का यह product है उसके बाद next हम देखे तो उससे पहले में वापस आपको बताना चाहूंगा कि जो हमारी book है वो आप जरूर से purchase कर सकते है काफी ज़्याद आपको सीखने को मिलेगा यह book में से और affordable price में अभी हम यह book आपको दे रहे है और पूरी जो book है वो color है जैसे आप यहाँ पे भी यह video में देख रहे हैं उस तरह से सभी pages जो है उसके color है multi color book है, diagrams अच्छे से color दिये है तो आपको सीखने में और पढ़नाए में काफी ज़्यादा अच्छा लगेगा तो topic पर वापस आते हैं तो सात्वा जो option है medicine का वो है हमारे पास वो neurobian ford के injection का है कि tablet तो किसी ने खाई पर tablet से भी ठीक नहीं हो रहा है तो फिर आगे जाके जो आपके doctor है वो आपको ये suggest कर सकता है injection की treatment तो उसमें एक और option रहता है neurokind gold का भी option रहता है फिर अब ऐसे दवायों के हम बात कर रहे हैं कि जो आपको B12 तो दे रहे हैं पर साथो साथ प्रेगा बालिन और नौर्ट रिप्टी लाइन भी है उसके अंदर कि जो क्या करता है कि जो दर्द हो रहा है वो दर्द को कम करने में काफी ज़्यदा जहे मदद करते कि जिससे जो दर्द के करण जो person जो mentally उस तरह से हो जाता है कि वो ऐसा फिल करने लगता है कि कोई routine activity उससे सई से नहीं हो पाएगी या फिर काफी ज़्यदा जो है वो कई बार वो depressed भी फिल कर सकते हैं लंबे समय तक दर्द के कारण तो वो problem solve करने के लिए rational plus tablet जो है वो काफी असरदार साबित होती है तो ये भी prescribe की जाती है cytica के problem के अंदर अगर इससे ठीक नहीं होता तो दूसरा alternative है वो है प्रेगा बालेन के capsules का है कि जिसका dose रहता है one tablet दिन में एक या फिर दो बार फिर उससे भी नहीं हो रहा तो एक और option है 11th option ये गाबा पेंटिन फिर next हम देखे तो जहाँ पे आपको ये दर्द हो रहा है तो वहाँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा दूसरा वीडियो भी जरूर से देख सकते है तो गुड लग और अल दे बेस्ट